हेलो नमस्कार, welcome to Inculcate Learning. Teaching aids के बारे में आज हम डिस्कस करेंगे। काफ़ी जगह इंपॉर्टेंट है, आपके B.Ed के एग्जाम्स हो या टीचिंग में आप कुछ भी एग्जाम दे रहे हैं, कोई भी एग्जाम दे रहे हैं, तो teaching aids क्या होती हैं वो आपको बीइंग अ टीचर पता होनी चाहिए। ठीक है जी। So this is presented by me Ravina. अगर आपको वीडियोस इन्फॉर्मेटिव लग रही हैं सो लाइक शेयर और सब्सक्राइब जो आप InculcateLearning को कर सकते हैं। तो सबसे पहले teaching aids होती क्या है वो हमें पता होनी चाहिए। तो teaching aids जो है वो एक तरीके से टूल या इक्विपमेंट हैं जो कि टीचिंग में यूज़ की जाती है क्लासरूम में, जिसकी वजह से स्टूडेंट्स का इंटरेस्ट जो है वो उसमें हम एनहेंस कर सकें या ज़्यादा बेटर तरीके से हम इफेक्टिव जो है लर्निंग या टीचिंग को बना सकें। फॉर एग्जाम्पल, जैसे हम क्या करते हैं कि टीचर मान लो एक तो है कि लेक्चर मेथड से पढ़ा दिया, आए और उन्होंने बोर्ड पे सारी चीज़ें बता दी, जो भी चीज़ें उन्होंने समझानी थी उस टॉपिक से रिलेटेड। मान लो टॉपिक है सोलर सिस्टम का, तो उन्होंने बोर्ड पे क्या किया कि एक जो है सर्कल्स बना के और समझा दिया कि ये सन है, इसके बाद जो है मरकरी है, या पूरा सोलर सिस्टम उन्होंने समझा दिया। एक तो वो तरीका है। दूसरा, अगर टीचर जो है वो बॉल्स के थ्रू कोई प्रोजेक्ट जो है वो बनाएं या उस कोई ऐसी चीज़ यूज़ करें, या मान लीजिए प्रोजेक्टर के ऊपर ही आपको जो है वो वीडियो दिखा दी कोई जिसमें सारी चीज़ें जो सोलर सिस्टम है वो कंप्लीट सर्कल में घूमता हुआ या जो रिवॉल्व कर रहा है वो सारी चीज़ें दिख रही हैं। सो उससे क्या होगा, इंटरेस्ट इंक्रीज होगा ना बच्चों का। सो वो क्या किस चीज़ का काम करेंगे, वो एक टीचिंग एड का काम करेंगे, चाहे वो प्रोजेक्टर हो या फिर जो है जो मॉडल आप बना के लाए हैं या जो बॉल्स के थ्रू आपने कुछ बना के मॉडल और दिखाने की कोशिश की है, वो क्या है, टीचिंग एड है। अब टीचिंग एड और मेथड जो है आपको दो जगह पे मिल जाएंगे। सो इनमें डिफरेंस आपको मेजर डिफरेंस पता होना चाहिए। टीचिंग एड जो है वो क्या है, वो मेथड में मान लीजिए लेक्चर मेथड से पढ़ा रहे हैं आप, यानी कि आप आके और लेक्चर दे रहे हैं, समझा रहे हैं ओरली या फिर थोड़ा सा जो है वो बोर्ड की हेल्प से। ठीक है, ये क्या हो गया जिसमें टीचर सेंट्रिक मेथड हो गया, टीचर का सारा का सारा रोल है। सो वो क्या हो गया, एक मेथड हो गया कि आप कैसे पढ़ाएंगे, लेकिन आप जिन चीज़ों का यूज करेंगे बीच में वो चीज़ें जो कि एनहेंस करेंगी लर्निंग को, वो क्या हो जाएंगी, टीचिंग एड हो जाएंगी। I hope आपको ये समझ आया होगा। सो टीचिंग एड की वजह से क्या हो जाता है, अब जैसे वो टीचर ने क्या किया कि प्रोजेक्टर के ऊपर एक वीडियो दिखा दी जिसमें कि वो क्लियरली आपको जो है रिवॉल्व करते हुए नजर आ रहे हैं, रोटेट करते हुए नजर आ रहे हैं कि अपने ही एक्सिस पे रोटेट करेंगे, सन के अराउंड रिवॉल्व करेंगे। तो वो जो सारी चीजें दिख रही हैं, प्रॉपर इमेज जो दिख रही है, एक तो वो ऑडियो विजुअल हो गई, यानी आपको सुनाई भी दे रहा है और दिखाई भी दे रहा है। ठीक है, ऑडियो और विजुअल दोनों चीजें। सो वो प्रॉपर इमेजेस जो है वो आपके माइंड में क्रिएट हो जाते हैं और एक इंटरेस्ट जो है वो आपका क्रिएट करती हैं उसमें स्टूडेंट का जो है पढ़ने में। ठीक है, तो उसकी वजह से लर्निंग जो है वो आसान हो जाएगी, क्लियर हो जाएगी और बेटर इफेक्टिव हो पाएगी।
Teaching aids enable all students of the class to participate actively and they can relate the topic to real life situations. तो क्या होगा, teaching aids की हेल्प से जो है, जब हमें पता है कि वो इमेजेस जो हैं या जो भी चीज़ें हम दिखा रहे हैं वो एक इंटरेस्टिंग एनवायरनमेंट बना रही हैं या इंटरेस्ट जो है वो बच्चों का क्रिएट कर रही हैं, सो वो बच्चे जो हैं वो अगर जब इंटरेस्ट क्रिएट होगा तो क्यूरियोसिटी होगी और वो एक्टिवली पार्टिसिपेट करेंगे। अगर उनको समझ नहीं आ रहा सो वो इंटरेस्टिंग वे में पूछेंगे कि ये क्या था, या उनको क्यूरियस, क्यूरियोसिटी जो है उस केस में रहेगी और वो रियल लाइफ सिचुएशन से कंपेयर करने की फिर कोशिश करेंगे। The use of teaching aids can facilitate the learning process by making it interesting and less time consuming. तो एक तो आप जो है बोल बोल के समझाने की कोशिश कर रहे हैं और बच्चे इमेजिन नहीं कर पा रहे हैं कि सोलर सिस्टम होता क्या है। एक आपने जो है वो दिखा दिया उसको प्रॉपर तरीके से, सो वो क्या हो जाएगा, एक तो टाइम कंज्यूमिंग कम हो जाएगा, यानी आपका ज़्यादा टाइम खर्च नहीं होगा, जल्दी समझ पाएंगे बच्चे और इंटरेस्टिंग तो वो बन ही जाएगा। सो teaching aids जो है वो इन चीज़ों में हेल्पफुल रहती हैं। अब teaching aids डिवाइसेस क्या क्या हो सकते हैं, जैसे कंप्यूटर, डीवीडी या बुक्स, कोई अलग तरीके की आपने बुक दिखाई है जिसमें पिक्चर बुक दिखा दी, कुछ चॉक बोर्ड पिक्चर, या फिर जो है ऑब्जेक्ट्स के आप कुछ स्पेसिमेन दिखा रहे हैं, मैप दिखा रहे हैं या ग्लोब ला के दिखा रहे हैं। मान लीजिए आप साइंस में डाइजेस्टिव सिस्टम पढ़ा रहे हैं तो आपने चार्ट दिखा दिया उसका और आप उसको एक्सप्लेन करने की कोशिश कर रहे हैं कि ऐसे ऐसे आपकी बॉडी में होता है, या आपने स्केलेटन सिस्टम दिखा दिया जब आप जो है एक्सप्लेन कर रहे हैं कि बॉडी में जो है किस तर, किस तरीके से ह्यूमन बॉडी बनी हुई है। सो वो सारी चीज़ें टीचर को हेल्प करती हैं किसमें, टीचिंग लर्निंग प्रोसेस को और इफेक्टिव बनाने में और एफर्टलेसली आगे बढ़ने के लिए, क्योंकि बच्चे इससे इंटरेस्टिंग मतलब वो जो है वो अट्रैक्ट होंगे इन सब चीज़ों की तरफ। सो कंक्लूजन ये है कि टीचर की कैपेबिलिटी जो है, क्रिएटिव एबिलिटीज, कि वो कितनी है, इसके ऊपर काफ़ी कुछ डिपेंड करेगा जब हम teaching aids की बात करते हैं, क्योंकि टीचर ही जो है क्रिएटिवली सोचेगा कि इस टॉपिक को कैसे समझाया जा सकता है। सो, इसलिए टीचर की जो एबिलिटी है, क्रिएटिव एबिलिटी, वो काफ़ी हद तक जो है इन चीज़ों को अफेक्ट करेंगी। अब आता है टाइप्स ऑफ teaching aids की कौन कौन से टाइप्स हो सकते हैं। सो, कई तरीके के टाइप्स हो सकते हैं। एक है टाइम पीरियड के बेसिस पे, एक होगा कन्वेंशनल, दूसरा नॉन कन्वेंशनल, यानी ट्रेडिशनल और modern teaching aids. ट्रेडिशनल में आप जो है पुराने ज़माने में जो चीज़ें यूज होती है, जैसे ओरली समझाया जाता था, वैदिक education में हमने पढ़ा था। मॉडर्न टीचिंग में आजकल जो है प्रोजेक्टर पे या स्मार्ट क्लासेस या स्मार्ट बोर्ड या लैपटॉप की हेल्प से जो मैं आपको समझा रही हूँ, सो वो सारे नॉन कन्वेंशनल में आ जाएंगे। On the basis of sense organs involve कि कौन कौन से सेंस ऑर्गन्स इन्वॉल्व है, जैसे आप कुछ चीज़ें आप देख के समझ रहे हैं, ठीक है, वो विजुअल एड्स होगा। अगर टीचर भी समझा रहा है आपको बोल के और जो वीडियो आपको दिखाई जा रही है जिस वीडियो में साउंड भी है, तो वो साउंड जो होगी, जब अगर सिर्फ टीचर बोल के समझा रहा है आपको तो वो Auditory Aids हो गई, और अगर टीचर समझाते समझाते आपको विजुअल वीडियो दिखा रहा है या फिर वीडियो में ही साउंड है, तो वो दोनों चीज़ें यूज हो गई कि आपको सुन भी रहा है और आप देख भी पा रहे हैं वो चीज़ें, तो वो audio visual aids हो गई। सो जितने ज़्यादा सेंस ऑर्गन्स आपके इन्वॉल्व रहेंगे उतनी ज़्यादा बेटर टीचिंग लर्निंग का प्रोसेस जो है वो, वो बन पाएगा।
Use of projector screen, so आप प्रोजेक्टर स्क्रीन का यूज कर रहे हैं तो वो प्रोजेक्टेड, अ, टीचिंग एड हो गई, और नहीं कर रहे हैं तो नॉन प्रोजेक्टेड हो गई। मान लीजिए आप बोर्ड पे समझा रहे हैं चौक और ड-, अ, चौक मेथड से, जो चौक एंड डस्टर मेथड होता है, सो उससे समझा रहे हैं तो वो नॉन प्रोजेक्टेड हो गया। लेकिन जब आप प्रोजेक्टर पे स्क्रीन पे कुछ दिखा रहे हैं, टेक्नोलॉजी का यूज करें, तो वो क्या हो गया, प्रोजेक्टेड मेथड हो गया teaching aids में। अब एक एक करके इनको देख लेते हैं। पहला है कन्वेंशनल ट्रेडिशनल teaching aids. तो जब टेक्नोलॉजी को आप यूज नहीं कर रहे, क्योंकि उस टाइम तक जब यह पहले की बात हो रही है, ट्रेडिशनल teaching aids है ना, तो उस टाइम पे इलेक्ट्रिसिटी, फोन, कंप्यूटर, इंटरनेट, ये सब चीजें नहीं होती थी। सो हमारे पास क्या था, चौक था, ब्लैक बोर्ड था, या फिर जो है डस्ट और मड स्केचिंग थी। यानी कि जैसे कई बार दिखाई भी जाती है ना कि वो, अ, सैंड से एक स्केचिंग होती है, या फिर डस्ट और मड की स्केचिंग, मतलब जो आपके पास पहले अवेलेबल था आप वही यूज करके क्या कर रहे हैं, बच्चों को समझाने की कोशिश कर रहे हैं। तो वही चीजें टीचर्स के द्वारा स्टैंडर्ड टीचिंग एड की तरह यूज की जाती थी। ठीक है, नेचर का एलिमेंट या एक्चुअल ऑब्जेक्ट दिखा दिया, सो ये सारी चीजें होती थी। लेकिन जो फर्दर आजकल की जो चीजें होती हैं वो नहीं होती थी। तो जो पहले वाली चीजें हैं, यानी कि चौक हो गया, डस्टर, ब्लैक बोर्ड, ये डस्ट एंड मड, uh, स्केचिंग, तो ये सब चीजें किसमें आ जाएंगी, कन्वेंशनल या ट्रेडिशनल में। नॉन कन्वेंशनल या मॉडर्न टीचिंग की बात करें तो आजकल की टेक्नोलॉजी को यूज करके, सो जो ग्रेजुअल टेक्नोलॉजिकल प्रोसेसेस हुए हैं उनकी वजह से जो है वो नॉन कन्वेंशनल ये जो teaching aids हैं वो अवेलेबल हो पाई हैं। जैसे कंप्यूटर्स, टीवी पे भी आजकल बहुत सारे चैनल्स आते हैं, रेडियो पे भी जो है कई बार लेक्चर्स दिए जाते हैं, इंटरेक्टिव व्हाइट बोर्ड जो होता है, जो बहुत सारे यूट्यूब के ऊपर भी टीचर्स आपको इंटरेक्टिव व्हाइट बोर्ड से समझाते हैं। सो वो सारी चीजें किस में आएंगी, modern teaching aids में आएंगी। सो modern teaching aids जो है present themselves in different forms, अलग अलग तरीके की हो सकती हैं ये। अ वर्ल्ड ऑफ अपॉर्चुनिटी, जैसे कि teaching aids, games, activities, media, ये सारी चीजें जो हैं वो बच्चों को आज के ज़माने में अवेलेबल हैं। और ये टीचर का जो टास्क है वो एंजॉयबल भी बना देती है और चैलेंजिंग भी। चैलेंजिंग इसलिए कि आप उसको और कितना बेटर बना सकते हैं, आप कितना क्रिएटिव माइंड यूज करके अपना उसको इफेक्टिव लर्निंग बनाने की कोशिश कर सकते हैं। ठीक है जी। So the use of non conventional teaching aids play an important role in teaching and learning process today. So बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल ये प्ले करते हैं क्योंकि बेटर तरीके से समझ आ सकता है और ज़्यादा सेंसरी ऑर्गन्स जो है वो इन्वॉल्व रहते हैं। अब teaching aids जो कुछ एक teaching aids को ऑडियो विजुअल भी बोलते हैं क्योंकि सुनाई भी दे रहा है और दिखाई भी दे रहा है, तो आपके एटलीस्ट दो सेंस ऑर्गन्स जो है वो इन्वॉल्व हैं। ठीक है। सो इसमें जो एड्स इन्वॉल्व हुई धीरे धीरे उनके बाद अलग अलग ऑर्गन्स इंक्लूड होते गए, नहीं तो पहले क्या है, जैसे ओरल समझाया जा रहा था तो सिर्फ ईयर्स आपके इन्वॉल्व थे, राइट। सो सेंसरी ऑर्गन जब आप audio visual aids use करेंगे वो बेटर मानी जाती हैं। विजुअल में आपको सिर्फ दिखाई दे रहा है, जैसे कुछ इलिस्ट्रेशन है या मान लीजिए कोई पेंटिंग बनी हुई है, आप खुद ही समझ रहे हैं उसको देख के। टेक्स्ट बुक्स हैं, मैगजीन्स हैं, तो ये सारे Visual Aids में आएंगी। ऑडिटरी में आपको सुनाई दे रहा है, जैसे रेडियो है वो आपको सिर्फ सुनाई दे रहा है तो वो ऑडिटरी एड हो गया।
ऑडियो विजुअल जैसे टीवी हो गया या जो वीडियो मटेरियल जिसमें ऑडियो और वीडियो क्या है कॉम्बिनेशन में है। जैसे अभी जो मैं आपको पढ़ा रही हूँ, मैं भी दिख रही हूँ, आपको स्क्रीन भी दिख रही है और आपको मेरी आवाज़ भी सुनाई दे रही है। सो ये क्या हो गया, ऑडियो विजुअल एड हो गया। सो ये तीन तरीके की आपको जो है वो ध्यान रखनी है। फिर आ गई थी प्रोजेक्टेड और नॉन प्रोजेक्टेड। प्रोजेक्टेड में वही जो प्रोजेक्टेड स्क्रीन्स जो अवेलेबल हैं, जैसे कि पीपीटी, स्लाइड, फिल्म स्ट्रिप्स या ओवरहेड प्रोजेक्टर्स, टीवी, वीसीआर, तो ये सारी चीजें स्क्रीन पे प्रोजेक्ट हो सकती हैं। जो इमेज है वो क्या है, वो आपको स्क्रीन पे दिखेगी जो भी मटेरियल होगा। सो वो प्रोजेक्टेड एड्स होंगी। इनको आप जो है लार्ज और स्मॉल ग्रुप्स दोनों के लिए यूज कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए कोई फिल्म दिखाई जा रही है थिएटर में, चाहे वो Education से रिलेटेड हो, सो वो एजुकेशनल फिल्म जो आपको थिएटर में दिखाई जा रही है वो लार्ज ऑडियंस को दिखाई जा रही है। या फिर हो सकता है कि आपके स्कूल में जो है चार पांच बच्चों की क्लास है या कम बच्चे हैं किसी क्लास में, तो उनको दिखाई जा रही है, तो वो एक स्मॉल ग्रुप को क्या दिखाई जा रही है के लिए यूज किया जा रहा है। तो ये हर किसी के लिए यूज किया जा सकता है। लार्ज ब्राइट कलरफुल इमेजेस जो है वो क्या करेंगी, मोर इफेक्टिव बनाएंगी। प्रोजेक्टेड टेक्निक्स, प्रोजेक्टेड एड्स जो यूज की जाती हैं वो लर्निंग को बेटर बनाएंगी as comparison to non projected aids. Non projected में प्रोजेक्शन स्क्रीन्स की रिक्वायरमेंट नहीं होती। कई बार इतना ईजी क्वेश्चन भी आ जाता है कि प्रोजेक्शन स्क्रीन की रिक्वायरमेंट किस में है और किस में नहीं है। सो उसमें आपको ये फिल्म स्ट्रिप्स, पीपीटी ऐसे एग्जाम्पल्स दे दिए जाएंगे, तो आपको उनमें से फिर सेलेक्ट करना है। तो नॉन प्रोजेक्टेड में क्या क्या आ जाएंगे, ये जो है चॉक बोर्ड आ गया, व्हाइट बोर्ड, जैसे कि आप ब्लैक बोर्ड होता था वैसे ही व्हाइट बोर्ड, चार्ट्स जो है, पोस्टर, ये सारे के सारे किस में आ गए, नॉन प्रोजेक्टेड में आ गए, क्योंकि आप इसमें टेक्नोलॉजी का यूज करके स्क्रीन को प्रोजेक्ट नहीं कर रहे, आप जो है वो जो मटेरियल है उसकी एनलार्ज्ड इमेज किसी स्क्रीन पे नहीं दिखाई दे रही आपको, ठीक है। हाँ, ये कंपैरिजन हो जाता है। नॉन प्रोजेक्टेड एड्स में क्या है, एक तरीके से फर्स्ट हैंड एक्सपीरियंस होता है जो कि एक्टिवली पार्टिसिपेट करते हैं स्टूडेंट्स इसमें। सो रिटेंशन जो है वो ऑब्वियसली ब्राइट वाले जो पोर्शन है उसमें भी ज्यादा रहेगी, बेटर रिजल्ट रहेंगे। फर्स्ट हैंड एक्सपीरियंस को हम कंपैरेटिवली ज्यादा बेटर मानते हैं हमेशा, और उसमें रिटेंशन पावर भी ज्यादा रहती है फर्स्ट हैंड एक्सपीरियंस के केस में। अब टीचर को एक टीचिंग एड की तरह कहीं पे दिखाया गया था, मैंने कोई पेपर देखा था, पब्लिश किया हुआ, ऑब्वियसली कोई पेपर uh, मैंने रिसर्च पेपर निकाल के देखा, सो उसमें एक एक नया एस्पेक्ट था कि टीचर भी एक टीचिंग एड की तरह काम कर सकता है। और जब हम teaching aids की बात कर रहे हैं तो हम टीचर की इंपॉर्टेंस जो है क्लासरूम में उसको इग्नोर नहीं कर सकते, ठीक है। सो टीचर एक इफेक्टिव टीचिंग एड का काम कर सकता है, और वो किस एस्पेक्ट में बोल रहे हैं, क्योंकि टीचर ही टीचर की जितनी भी एक्टिविटीज होंगी, चाहे वो बॉडी लैंग्वेज हो या आई कॉन्टेक्ट हो स्टूडेंट्स के साथ, या कुछ फेशियल एक्सप्रेशन हो, या टीचर ने कुछ क्वेश्चन पूछे तो वो स्टूडेंट को टाइम दे थोड़ा सा सोचने का, या उनको अपने नाम से बुला के पूछे बच्चों को एक एक करके, सो वो सब चीजें क्या हैं वो टीचर कर रहा है, ठीक है। तो टीचर स्टूडेंट्स को टीचिंग लर्निंग प्रोसेस में इन्वॉल्व कर सकता है। सो उस तरीके से टीचर को एक टीचिंग एड की तरह जो है वो देखा जा सकता है।
सो, जितनी भी एक्टिविटीज़ हैं ये एक फ्रेंडली लर्निंग एनवायरनमेंट क्रिएट करेंगी और जो गैप है एक टीचर और स्टूडेंट के बीच में जो बहुत ज़्यादा बन जाता है कई बार, तो उस गैप को फिल करने की कोशिश करेंगे। बट वो गैप फिल हो रहा है दैट डजेंट मीन कि वहाँ पे जो टीचर और स्टूडेंट के रिलेशन में एक रिस्पेक्ट है वो ना हो। ये चीज़ हमें हमेशा ध्यान रखनी है। सो टीचर जो है वो model, narrator, singer, presenter, dancer, friend, role player. So teacher एक फैसिलिटेटर जो है वो एक तरीके से हो सकता है, क्योंकि सारी चीज़ें जो teaching aids क्या है वो एक चीज़ है साइड बाय साइड है जो आपको हेल्प कर रही है लर्निंग को इफेक्टिव बनाने में, बट टीचर का जो प्लेस है वो कोई भी यहाँ पे टीचर को रिप्लेस नहीं कर सकता, चाहे वो टेक्नोलॉजी हो या कोई भी और चीज़ें हो। क्योंकि अगर ऐसा होता तो बुक्स, टीचर्स, मतलब बुक्स और जो ये प्रोजेक्टेड स्क्रीन्स हैं ये सारी की सारी चीज़ें कब की टीचर की जगह ले लेती, बट ऐसा पॉसिबल नहीं है। टीचर का अपना रोल है और बाकी जो चीज़ें हैं, जितनी भी टेक्नोलॉजी है जो आज के ज़माने में ग्रेजुअली इंक्रीज हो रही है, तो वो सारी चीज़ें अपनी जगह हैं। सो टीचर का जो रोल है वो इररिप्लेसेबल है, ऐसा हम बोल सकते हैं। सो teaching aids इतनी जो हमने पढ़ी उनकी इंपॉर्टेंस क्या है, तो ऑब्वियसली वो एक इंटरेस्टिंग एनवायरनमेंट क्रिएट करती है। Teaching aids जो है वो लेसन को ज़्यादा इंजॉयबल, क्लियर, कॉम्प्रिहेंसिव बनाती हैं बच्चों के लिए, उनकी वोकेबलरी, नॉलेज, इन सब चीज़ों को एनहेंस करेंगी, इंक्रीज करेंगी। ठीक है, सो वो इफेक्टिव होती हैं स्टूडेंट की, चाहे वो मेमोरी हो या अंडरस्टैंडिंग हो या लर्निंग हो, हर प्रोसेस को वो क्या करेंगी, इफेक्टिवली इंक्रीज करेंगी teaching aids. ठीक है, सो बेटर अंडरस्टैंडिंग को फैसिलिटेट करती हैं, कंफ्यूजन जो है वो कम रहता है, आपको इजीली समझ आ जाता है। तो it is absolutely effective because it makes the whole process simple, productive and enrich the learning activities. So teaching aids जो है वो क्लासरूम को एक लाइव इंटरेक्टिव बनाती हैं, अवॉइड करती हैं डलनेस को, या बोर नहीं होते बच्चे इसमें, इन्वॉल्वमेंट ज़्यादा रहती है, एक्टिव पार्टिसिपेशन उनका रहता है। तो एक डेमोक्रेटिक एनवायरनमेंट एक तरीके से बना रहता है, इंटरेक्टिव एनवायरनमेंट जो है वो teaching aids, effective teaching aids या जो आप जो है बच्चों को एक्चुअल में जो हेल्प कर रही हैं वो जो है क्या करती हैं, बहुत इंपॉर्टेंट हो जाती हैं teaching aids. सो ये था सारा का सारा teaching aids के बारे में। अगर आपको कुछ भी समझ ना आया हो तो आप कमेंट करके पूछ लीजिएगा। This was all about today. Thank you so much for watching.